Hello everyone, welcome to my channel Rigel Raazi. कैसे हैं आप सब लोग? आप चाहते हैं कि आपका Makeup काला ना पड़े और ज़्यादा टाइम तक टिका हुआ रहे और आपका बेस एकदम फ्लॉलेस दिखे, इसलिए आपको Makeup से पहले आपकी स्किन को प्रेप करना पड़ेगा ताकि आपकी स्किन एकदम हेल्दी हो जाए। Step number one is face wash. मैं यहाँ पर ऑलरेडी फेस को वॉश करके आई हूँ Face wash से। अब मैं यहाँ पर Step टू के लिए यूज़ कर रही हूँ Serum. और मैं जो भी प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो मेरी स्किन के हिसाब से यूज़ कर रही हूँ। आप अपने स्किन के हिसाब से यूज़ करें जो भी आपकी स्किन है। Example oily skin, dry skin, combination skin, sensitive skin, normal skin. मैं यहाँ पर फॉक्सटेल का हाइलुरोनिक Serum यूज़ कर रही हूँ जिससे मेरी स्किन हाइड्रेट रहेगी। Makeup से पहले Serum को लगाना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा विटामिन और मिनरल्स होते हैं जिससे आपकी स्किन बहुत हेल्दी रहती है और हाइड्रेट रहती है। आप कितना भी थिक मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर दो लेकिन Serum एकदम लाइट वेट होता है, जल्दी से एब्जॉर्ब्ड हो जाता है आपकी स्किन में और आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ कर देता है बहुत ही डीपली। Serum लगाने के बाद दो से तीन मिनट का वेट करने के बाद ही आपको दूसरा प्रोडक्ट यूज़ करना है। स्किन के साथ साथ लिप्स को भी हाइड्रेट और सॉफ्ट रखना ज़रूरी है, इसलिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ वैसलीन का। आप लोग लिप बाम भी यूज़ कर सकते हो। आ, मैं यहाँ पर वैसलीन का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे लिप बाम मिल ही नहीं रहा था और वैसलीन से बहुत जल्दी लिप्स सॉफ्ट हो जाते हैं। Step four, eye cream. अब मैं यहाँ पर हंड्रेड परसेंट श्योर बोल सकती हूँ कि बहुत सारे लोग हैं ये Eye Cream को स्किप करते हैं, इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं, बट आपको ऐसा नहीं करना है। Eye Cream उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि नॉर्मल क्रीम। Eye Cream से आपके डार्क सर्कल, पफीनेस वगैरह रिड्यूस तो हो गए, लेकिन आपका जो आई Makeup है वो काला नहीं पड़ेगा और क्रीज भी नहीं करेगा। Step number five, it's time for moisturiser. जितनी आपकी स्किन हाइड्रेट रहेगी उतनी ग्लो करेगी, तो इसलिए मॉइस्चराइज़र बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है Makeup करने से पहले। बहुत सारे लोगों का ये मिथ है कि ऑयली स्किन है तो मॉइस्चराइज़र क्यों लगाना, ऑलरेडी फेस पे ऑयल रहता है और कुछ लोग इसको स्किप भी कर देते हैं, तो बहुत ही गलत चीज़ है। मॉइस्चराइज़र को कभी स्किप नहीं करना। ऑयली स्किन के लिए भी मॉइस्चराइज़र आते हैं, उनके लिए जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र आते हैं। जो भी आपने फेस को वॉश किए हैं, Serum लगाए, Eye Cream लगाए है, मॉइस्चराइज़र उसको डीपली जाके लॉक कर देगा और हाइड्रेट कर देगा। Step number six, sunscreen. Sunscreen को कब लगाना है? Sunscreen को Makeup से पहले लगाना है और सिर्फ Makeup से पहले ही नहीं, उसको डेली यूज़ भी करना है। जैसे कि सिर्फ आउटडोर्स के लिए नहीं, वो सिर्फ सन से तो प्रोटेक्ट करेगा ही करेगा, लेकिन इंडोर्स जब आप घर में हो तभी भी आपको Sunscreen को अप्लाई करना है, क्योंकि वो उस वो आपको ब्लू लाइट से बचाएगा। जैसे ब्लू लाइट निकलती है मोबाइल से, लैपटॉप से, टीवी से, इसलिए आपको बहुत सारा टैनिंग हो जाती है, आपको पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम होती है, डार्क सर्कल की प्रॉब्लम होती है, रिंकल्स की प्रॉब्लम हो जाती है, आपकी स्किन बहुत डैमेज हो जाती है। इन सब की वजह है Sunscreen नहीं लगाने का। इसलिए आप डेली Sunscreen को यूज़ करो, बहुत ही अच्छा वाला, जैसे कि वो नॉन कॉमेडोजेनिक होना चाहिए, ऑयल फ्री और ब्रॉड स्पेक्ट्रम Sunscreen होना चाहिए जो जल्दी से स्किन में एब्जॉर्ब्ड हो जाए। तो यहाँ पर हमारी स्किन बहुत अच्छे से प्रेप हो गई है, एकदम हेल्दी लग रही है। तो अब इस स्टेप से Makeup को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Primer का यूज़ करेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं Primer की डिटेल नहीं दे रही हूँ क्योंकि Primer skin care में नहीं आता है। तो मैं वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी होगी तो आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करें और मेरे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। बाय, अल्लाह हाफिज़।